Rohtak में हरियाणा कृषि मार्केटिंग बोर्ड के एक्सईएन को विजिलेंस की टीम ने 1 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है। आरोप है कि बिल पास करवाने की एवज में एक्सईएन ने ठेकेदार से रिश्वत की मांग की थी। इसकी शिकायत के आधार पर टीम का गठन कर छापेमारी की गई। एक्सईएन के खिलाफ भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है। जानकारी के अनुसार सोनीपत के रहने वाले ठेकेदार हरीश ने विजिलेंस को एक शिकायत दी थी कि Rohtak में कार्यरत हरियाणा कृषि मार्केटिंग बोर्ड के एक्सईएन राजेंद्र उनसे बिल पास कराने की एवज में 1 लाख रुपए की रिश्वत मांग रहे हैं। शिकायत के आधार पर विजिलेंस ने करनाल विजिलेंस की टीम का गठन किया और शिकायतकर्ता के जरिए ठेकेदार को 1 लाख रुपए केमिकल लगाकर दे दिए। जैसे ही ठेकेदार हरीश ने एक्सईएन राजेंद्र को रुपए दिए तो उसी दौरान विजिलेंस ने छापा मारकर एक्सईएन राजेंद्र को रिश्वत के साथ ही काबू कर लिया। इसके बाद आरोपी को Rohtak स्थित विजिलेंस कार्यालय ले जाया गया, जहां उसके ऊपर भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है।
आज हमारे पास कंप्लेनेंट आए थे जिन्होंने हमें कंप्लेंट दी, जो कि कॉन्ट्रैक्टर का काम करते हैं ना। उन्होंने मार्केटिंग बोर्ड जो है अपना Rohtak डिवीज़न का, उससे उनके वहाँ से टेंडर अपना ऑनलाइन अप्लाई किया हुआ था और जिसके 6 सड़कों का बनाने का टेंडर उनको मिला हुआ था। उसकी एवज में जो मार्केटिंग बोर्ड के एक्सईएन है मिस्टर राजेंद्र शर्मा, उन्होंने पैसे की डिमांड की, जो कंप्लेनेंट उनको पैसे नहीं देना चाह रहा था और उन्होंने हमें आज आके शिकायत लिखित में हमें शिकायत दी, जिसपे हम अपने अधिकारियों से बात करके Rohtak पहुंचे और ड्यूटी मजिस्ट्रेट वगैरह जो अपने विटनेस हैं, एज ए विटनेस हमने नायब तहसीलदार साहब को साथ लिया, शेडो विटनेस को साथ लिया और हमने अपनी रेडिंग पार्टी तैयार करके Rohtak में उनके ऑफिस में ही उनको रेड हैंडेड 1 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया।
अभी क्या कार्रवाई की जा रही है?
अभी हमने उनको अरेस्ट कर लिया है। मौके से उनकी जेब से ही 1 लाख रुपए बरामद हुए हैं। अभी कल उनको कोर्ट में पेश किया जाएगा।
वैसे तो सरकार प्रदेश में भ्रष्टाचार खत्म करने के बड़े बड़े दावे करती है, लेकिन कहीं ना कहीं सरकारी विभाग के अधिकारी ही इसे बढ़ावा दे रहे हैं। फिलहाल एक्सईएन को गिरफ्तार कर पूछताछ की जा रही है, जिसके बाद उसे कोर्ट में पेश कर जेल भेज दिया जाएगा। Rohtak से दीपक भारद्वाज, punjab kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।